नमस्कार and good morning to everybody. दोस्तों, मंगलवार के दिन हमने nifty में एक ज़बरदस्त उछाल देखा और nifty ने सोलह हज़ार की ऊपर की एक क्लोजिंग बनाई जो ब्रॉडर मार्केट के लिए एक पॉजिटिव इंडिकेशन दे रही है। हमारी स्ट्रैटेजी बाय ऑन डिप्स की होनी चाहिए। ब्रॉडर फॉर्मेशन के बेसिस पे और ब्रॉडर टेक्निकल फॉर्मेशन के बेसिस पे हमें लगता है कि फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी अभी मार्केट के लिए एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट के जैसा काम करेगा। साथ ही साथ अगर आज मार्केट में अगर कोई भी अगर बिकवाली का ट्रेंड बनता है तो fifteen thousand eight fifty, fifteen thousand nine hundred के रेंज में nifty को काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिल सकता है और वहाँ पे हम एक लॉन्ग पोजीशंस बिल्कुल बनाई बना सकते हैं। साथ ही साथ हमें लगता है कि sixteen thousand one fifty, sixteen thousand two hundred, two fifty इन लेवल्स पे मार्केट में एक रेजिस्टेंस आ सकता है और वहाँ पे अगर हम मार्केट की ओपनिंग देखते हैं या तो शायद मार्केट अगर खुल के इमीडिएटली क्विकली अगर उन लेवल्स को अगर छू लेता है तो वहाँ पे हमें प्रॉफिट टेकिंग करनी चाहिए। अगर अपने पास अगर कोई पोजीशंस हो, वीक पोजीशंस हो तो उसे लिक्विडेट भी करना चाहिए। बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी रखें और buy on important support areas की स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। सेक्टर्स की अगर बात करें तो हमें लगता है कि टेक्नोलॉजी के साथ साथ फाइनेंशियल स्टॉक्स में हमें और भी तेज़ी देखने मिल सकती है और काफ़ी सारे स्टॉक्स काफ़ी अच्छे लेवल्स पे मिल भी रहे हैं। साथ ही साथ वहाँ पे एक रिवर्सल फॉर्मेशन भी बना है। फाइनली अगर ग्लोबल मार्केट्स की बात करें और जो ग्लोबल हेडविंड्स हैं उनकी अगर बात करते हैं तो हमें लगता है कि आज का जो दिन रहेगा वो काफ़ी चैलेंजिंग दिन रहेगा हम nifty के लिए, क्योंकि जो क्रूड के दाम हैं वो हाईएस्ट लेवल्स के करीब आ चुके हैं, एक सौ तीस डॉलर्स के करीब है। साथ ही साथ अगर आप डॉलर इंडेक्स की बात करें तो वो निन्यानवे पॉइंट पाँच ज़ीरो के करीब है और इंडियन रुपी जो है वो लोवेस्ट लेवल्स के करीब आ चुकी है जो सतहत्तर के करीब के है। तो ब्रॉडर फॉर्मेशन हमें ये सजेस्ट करता है कि हेडविंड्स बहुत सारे हैं। टेलविंड्स में सिर्फ एक ही बात हमें जो समझ में आ रही है वो यही है कि markets, world markets, Indian markets काफ़ी ओवरसोल्ड है और आज के दिन में एशियन मार्केट्स और U S stock futures positively trade कर रहे हैं। अगर सेक्टर्स की बात करें तो जैसे हमने बताया कि हम टेक्नोलॉजी पे फोकस करेंगे और साथ ही साथ हम फाइनेंशियल्स पे भी आज के दिन के लिए बिल्कुल फोकस कर सकते हैं। दोस्तों, इसी के साथ मैं आप सभी से आज के लिए विदा लेता हूँ। Thank you very much for listening in and have a great day to all of you.